हेलो दोस्तों, मैं हूं सिंडी द कैंडी. आज मैं आपको लेकर जाऊंगी एक जादुई सफर पर और सुनाऊंगी आपको कहानी एक मैजिकल पेंसिल की। तो इस वीडियो को एंड तक देखना और पसंद आए तो लाइक जरूर करना। चैनल को सब्सक्राइब किए बगैर मत जाना बच्चों। एक समय की बात है, एक गांव में राहुल नाम का लड़का रहता था। एक दिन वो जंगल से जा रहा था तो उसे एक पेंसिल पड़ी मिली। उसे वो उठाकर घर ले आया। घर आकर जैसे ही राहुल उस पेंसिल को यूज करने लगा तो उस पेंसिल से आवाज आई, हेलो राहुल, मेरा नाम है स्पार्की द पेंसिल. स्पार्की को बोलता देख राहुल डर गया।
तुम बोल सकती हो?
हाँ, मैं एक जादुई पेंसिल हूँ। मैं बोल भी सकती हूँ और तुम्हारे सब सपने सच भी कर सकती हूँ। राहुल डरा हुआ था, लेकिन वो पेंसिल की सच्चाई टेस्ट करना चाह रहा था। तो उसने एक मेंढक की तस्वीर बनाई और वो अचंभे में रह गया। जैसे ही फोटो कंप्लीट हुई, वो मेंढक पेज से निकलकर बाहर आ गया।
मुझे विश्वास नहीं हो रहा, ये कैसे हो सकता है? कहीं मैं कोई सपना तो नहीं देख रहा हूँ?
नहीं राहुल, ये कोई सपना नहीं है, सच्चाई है। तुम मुझे यूज करके जो भी बनाओगे वो सच हो जाएगा। राहुल की खुशी का ठिकाना ही ना रहा। वो हमेशा से एक दोस्त चाहता था और उसे यूनिकॉर्न्स बहुत पसंद थे। तो उसने सोचा क्यों ना इस पेंसिल को यूज करके वो एक यूनिकॉर्न बनाए।
क्या मैं एक यूनिकॉर्न बना सकता हूँ जो हमेशा मेरे साथ मेरा दोस्त बनकर रहेगा?
हाँ राहुल, तुम्हें जो भी चाहिए तुम बना सकते हो। मैं तुम्हारे सब सपने पूरे करने आई हूँ।
बहुत बहुत शुक्रिया स्पार्की, तुमने मेरा एक बहुत बड़ा सपना पूरा कर दिया। मैं हमेशा तुम्हें संभाल कर रखूंगा और बहुत प्यार दूंगा।
समय बीतता गया और राहुल को जो जो चाहिए होता वो उस पेंसिल से बनाता और वो सच हो जाता। अब राहुल बहुत खुश रहने लगा था। वो और स्पार्की हमेशा साथ रहते और खूब मजे करते थे। एक दिन राहुल ने सोचा कि वो अपने रहने के लिए एक बहुत बड़ा महल बनाएगा। वहां पर वो अपने परिवार और अपने दोस्तों के साथ रहेगा। लेकिन वो महल बनाते बनाते रुक गया। तो स्पार्की ने पूछा, क्या हुआ राहुल, तुम रुक क्यों गए? तुम अपने लिए महल नहीं बनाना चाहते?
हम महल जरूर बनाएंगे, लेकिन अपने लिए नहीं। मैं समझ गया हूँ, असली जादू बस अपने बारे में सोचना नहीं, बल्कि दूसरों के बारे में सोचना और जिम्मेदारी समझने में है। महल को हम लाइब्रेरी बनाएंगे, जहाँ बच्चे आकर किताबें पढ़कर जिंदगी में आगे बढ़ सकें।
तो बच्चों, इस तरह राहुल को जादू का महत्व पता चला और जिम्मेदारी से वो अच्छे काम करता गया और लोगों की मदद करता रहा।